हलो एंड वेलकम टू उन्नती आईएस यूपी एससी एपी एफो के सिलेबस में हम एकाउंट्स के टॉपिक के बारे में बात कर रहे थे और एकाउंट्स पर हमारा ये आज चौथा लेक्चर है इससे पहले के हम तीन लेक्चर्स में एकाउंट्स के बेसिक कॉंसेप्ट और कि बैसिट टर्मिनलोजी कवर कर चुके हैं कल हमारा लेक्चर देř से अप्लोड किया गया था रात 11 बजे के बात अप्लोड किया गया था तो आप मेंसे जो लोग जिन लोगों ने कल का लेक्चर नहीं देखा हो तो वो हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हो और पिछला ले recording करनी पड़ी, जिसकी वज़ाए से lecture कलका late आया था, तो आप जिसने नहीं देखा हो, वो कलका lecture फिर से एक बार देख सकते हैं, कलके lecture में हमने 4 या 5 topic cover करने थे, लेकिन उसमें से एक topic GST का था, तो कलका lecture थोड़ा लंबा था, जिसकी वज़ाए से हमने GST को कलके lecture में इंक्लूड नहीं किया था, तो आज का हमारा lecture सिर्फ GST पर ही based रहेगा, आज के lecture में हम completely GST को ही cover करेंगे, हमने इसको इसलिए भी छोड़ दिया था, ताकि इसको आसानी से एक separate lecture में cover कर लिया जाए, और इससे क्यूंके question आने की confusion भी ना रहें, और कलके lecture में basic terminology को के बारे में बताया गया था, generally accepted accounting principles gap जिसे बोलते हैं, short form में, यह बहुत ही कलका lecture बहुत ज़्यादा important था, हमने 11 बजे के बाद upload किया है, आप उसे बिल्कुल जाकर visit करें, क्यूंकि अब तक UPSC EPFO में, अगर आप previous year questions देखेंगे UPSC EPFO के, तो ज्यादा तर questions को कल के ही lecture जो हमने बनाया है, 11th class की NCRT, उसी से ही directly लिये गए हैं, तो उसमें सारी terminology दी गई है, जिसे cost concept किसे कहते हैं, going concern concept किसे कहते हैं, business entity concept क्या होता है, इस तरह के दो या तीन बार अच्छे से उसे देखिए और याद कर लिजिए, तो शुरू करते हैं आज के अपने topic से, GST वस्तू एम सेवा कर, एक देश एक कर, nation one tax, GST वस्तूओं और सेवाओं की खपत पर गंतवे पर आधारित कर है, यानि कि destination based tax है, यहां मालक के manufacturing पर, की जगह पर यह tax नहीं implement किया जाता, manufacturing unit पर नहीं किया जाता, बलकि उसकी destination पर, जहां उसकी supply हो रही है, जिस जगह उसकी supply हो रही है, यानि कि final जो consumer है, final consumer है, उस पर यह tax imposed किया जाता है, और यह आपको पता ही होगा कि यह एक indirect tax का उधारण है, आपरतियक्ष कर का उधारण है, इसे अंतर के रूप में पिछले उपलब्द पिछले चरणों में भुक्तान किये गए करो के credit के साथ अंतिम खपत तक निर्मान से सभी चरणों में लगाया जाना प्रस्ता भी थे यानि जैसे कि value added tax था value added tax उसकी जगा इसको बिल्कुल last में लगाया जाता है और पिछला value जो वैट था वो value के addition पर लगाया जाता था वैट को value के addition पर लगाया जाता था किसी भी manufacturing unit product की जैसे जैसे manufacturing में उसकी increment होता था उसकी cost में increment होता था उससी तरह उस पर tax भी increment होता जाता था sun shape में इसमें केवाल मूले संवर्धन पर कर लगेगा और कर का बोज अंतिम उपभुकता को वहन करना पड़ेगा यानि कि last जो final जो product आएगा final consuming के लिए जो product आएगा सिर्फ उस पर ही tax लगाया जाएगा और ये tax consumer को गहन करना पड़ेगा ये consumer पर ये tax डाला जाएगा खपत के अधार पर गंतवे करकिया उधारना का अर्थ है कि उस कर प्राधिकारी को मिलेगा जो उपभुक के इस्थान पर होगा वो उस tax authority द्वारा उस tax officer द्वारा इसकी लेवी की जाएगी इसको उगाही की जाएगी जो जिस जगा सप्लाई की जा रही है जहां पर अंतिम उपभुकता उस product को purchase कर रहा है इसी product को अगर जहां अंतिम उपभुकता purchase कर रहा है वो area वो छेतर जिस tax officer के अंतरगत आता होगा वही कर अधिकारी वही कर प्राधिकारी उस tax को की उगाही करने के लिए अधिकरत होगा यानि कि जिस जगा सप्लाई की जा रही है जहां manufacturing की जा रही है वहां से इस tax का कोई मतलब नहीं है टैक्स वहां impose किया जाएगा और उसकी लेवी वहां की जाएगी जहां पर उस product को finally consume किया रहा है या finally उसकी supply पहुचाई जा रही है अब है GST में केंदर और राजियों के एक साथ एक समान कर आधार पर एक साथ शुलक लगाने का दोरा पहलू है यानि के dual aspect है इसमें GST के तीन मुख्य घटक हैं इसमें आपको पता ही हो एक है CGST जिसे Central GST कहते हैं फिर है SGST जिसे State GST कहते हैं और तीसरा है IGST जिसे Integrated GST कहा जाता है CGST का मतलब है केंदरिये वस्तू और सेवा कर CGST के तहट एक इकरत कर केंदर सरकार के राजसव का गठन करेगा यानि के CGST के तहट Central GST के तहट जो Tax जिस Tax की उगाही की जाएगी उससे Central Government की वो Central Government की Revenue को Increase करेगा वरतमान केंदरिये करो जैसे केंदरिये उत्पात शुल्क Excise Duty पिर है अतिरिक्ट उत्पात शुल्क इन सब को इस Tax में Include कर दिया गया है फिर है अपका SGST SGST से थाथ पर यह राज्य वस्तू और सेवा कर से है SGST का संग्रे राज्य सरकार का राजसव है यह तोटली राज्य सरकार के लिए किया जाता है GST के साथ सब ही राज्य करो जैसे मूले सहायता कर जिसे Value Added Tax कहते है या मूले समवर्धन समवर्धन कर भी कहा जाता है मूले समवर्धन कर भी इसको कहा जाता है Luxury Tax जिसे व्लासिता कर कहते है प्रिवेश कर Entry Tax आदी को GST के साथ विले कर दिया गया है उधारान के लिए जदी पंजाब का कोई एक वयापारी जिसका नाम रमेश है और वो पंजाब में ही किसी अनुच को कोई माल बेचता है तो जिसकी कियमत 10,000 रुपे है और अगर GST के दर 18% है यानि उसमें 9% अगर केंद्रिय वस्तूर सेवा कर है और 9% राज्य वस्तूर सेवा कर है तो 900 रुपे केंद्र सरकार के पास जाएगा और 900 रुपे पंजाब सरकार को ही मिलेंगे अगर 18% किसी प्रोड़क्ट पर पंजाब के अनदर GST है और उसमें 9% Central GST है CGST है और 9% State GST है तो वो directly 9% की SGST है State GST जो है वो सीधे सीधे पंजाब सरकार को दिया जाएगा फिर है IGST Integrated Goods and Services Tax इसका आर्थ है एकिकरत वस्तूर सेवा कर IGST के तहत 71 राजसाव सरकार द्वारा निर्दिष्ट दरो के अनुसार केंदर और राज्य सरकार के बीच विभाजित किया जाता है यानि कि जो सेंटर गवर्मेंट द्वारा सेंटर गवर्मेंट द्वारा जिस रेट पर इन करों के डिवाइडेशन का निर्दारों किया जाएगा यानि कि Integrated GST को किस दर पर केंदर सरकार और राज्य सरकार के बीच बढवारा करना है इसका निर्दारन केंदर सरकार ही करेगी I-GST एक राज्य से दूसरे राज्य में माल और सेवाओं के हस्तान तरन पर लगाया जाता है इसमें सेवा कर भी शामिल है यानि कि अगर सेवा को एक राज़े से दूसरे राज़े में पहुचाया जा रहा है एक राज़े से दूसरे राज़े में प्रोड़क्ट पहुचाया जा रहा है या सेवा पहुचाई जा रही है तो उस कंडिशन में भी IGST केंदर सरकार द्वारा लगाया जाएगा और collect किया जाएगा वस्तू और सेवाओं का आयात भी IGST के अंतरगत आता है उधारण के लिए यदि माल मध्य प्रदेश से राजेस्थान में इस्तरांतरित किया जाता है तो यह लेंदेन यह transaction IGST के अंतरगत संभिलित किया जाएगा अब आगे हैं भारत एक संभिय देशे जहां केंदर और राज्ये दोनों को उप्युक्त कानून के माध्यम से कर लगाने और इखटा करने की शक्तियां सोबी गई हैं सरकार के दोनों इस्तर ओपर के पास सम्विधान में निर्धारित शक्तियों के विभाजन के अनुसार परियोग करने की के लिए अलग-अलग जिम्मेदारिया है जिसके लिए उन्हें संसाधनों को बढ़ाने की भी आउशक्ता होती है इसलिए दोहरा GST यानि के डुवल GST राजकोशिय संगवाद की समवेधानी काउशक्ता को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है इसलिए केंदर CGST और IGST की उगाही और प्रबंदन करता है यानि के Central Government जो है Central Government जो है ये CGST CGST और IGST की उगाही करता है इसको लेवी करत किया जाता है और इसका एड्मिनिस्टर किया जाता है इसका प्रबंदन किया जाता है Central Government द्वारा CGST का और IGST की लेवी की जाती है और एड्मिनिस्टरेशन किया जाता है जबकि संबंदित राज्ये SGST लगाते हैं और SGST केवल राज्यों द्वारा ही लगाया जाता है और एकत्रित किया जाता है और इसको एकत्रित करते हैं इस उद्येश्चे के लिए भारत के समविधान में संशोधन भी किया गया है यह आपको पता ही होगा आप इसको कर टिवाइड़ीशन देख लिएते है यह नंते हैं होता है आपका अप्रतियक्श कर और दूसरा प्रतियक्श कर या तो आफ को अच्छी तरह पता होगा लेकिन अप्रतियक्श कर जो इंडारेक्ट टेक्से है उसमें केंद्धर और राज्य के कौन कौन से taxes हैं, यहां कुछ example दिये गए हैं, जैसे कि केंदर के सेवा कर है, service tax है, फिर है उत्पाद शुल्ख, exercise duty, फिर है सीमा शुल्ख, custom duty, फिर है custom duty दिया दी, इसे तरह राज्य का मुल्य सवर्धन कर, जिसे value added tax कहते हैं, value added tax, फिर है wage कर entry, फिर है चुंगी कर, optry, velocity कर, luxury tax, यह सारे, यह सारे ही यह राज्य करके उधारण है, राज्य के अप्रतियक्ष करके, indirect taxes के, अब इन सारों को, subsumed कर दिया गया है, वस्तू और सेवा कर द्वारा, इनको replace कर दिया गया है, GST द्वारा, good science services tax द्वारा, इन सारे करों को replaced, replaced कर दिया गया है, कौन से वाले, इन करों को, जो केंदर और राज्य के अप्रतियक्ष कर हैं, क्योंकि GST जो है, अप्रतियक्ष कर का उधारान है, इसका प्रतियक्ष कर से, यानि के आयकर से, किसी तरह का कोई लेना देना नहीं है, आयकर है, जैसे corporate tax है, निगम कर, इन सबसे कोई इसका लेना देना नहीं है, GST का, किसी तरह का, ये सिर्फ आप्रतियक्ष कर से ही संबंदित है, अब आगे, माल और सेवा कर की विशिष्टा हैं एकल प्रिशासन के तहत पूरे देश में GST एक समानने कानून और पिरकिरिया है जैसे की हमने पहले भी बात की और अंतिम उपभोकता दो आरा वस्तूओं और सेवाओं की खपत के समय एक ही विंदू पर लगाया जाता है GST एक समान दर पर वस्तूओं और सेवाओं पर एक वयापक उगाही और संग्रे है कलेक्शन है जो input tax credit या मुल्य घटाओं के लाव के साथ होता है यानि के इसमें ये बताया गया है कि जैसे पहले value added tax होता था अगर कोई कहीं पर product manufacturing की जाती दी जैसे कोई industry है भी उसने raw material खरीदा 100 रुपेगा अब raw material से उसको उसने किसी तरह के value addition किया यानि के माल लीजिए इसने पहले आटा खरीदा 100 रुपेगा अब 100 रुपे से के आटे से उसने उसकी मैदा तयार किया उसका मैदा तयार किया या sorry bread तयार की अब उसमें जो addition हुआ value का addition हुआ तो हो सकता है इसमें 30 रुपे का खर्चा आया हो तो 130 रुपे होगा पहले तो जाता तो इसमें 11 रुपे और एड हो जाते तो 121 रुपे हो जाता इस तरह value addition पर ही पहले value add tax लगाया जाता था लेकिंग GST के आने के बाद अब last consumer पर ही जो final product बनकर तयार होता है जब इस आटे से पूरी bread बनकर market में आ जाएगी तो तब ही उस पर final tax लगाया जाएगा य पहुँचाया जा रहा है यह जो final good consume कर रहा है और वही जो consumer होगा जो final consumer होगा वही उस tax को बहन करेगा उस tax का भार उसी पर पड़ेगा जो finally उस product को purchase करता है तो यह एक example है bread का GST एक समानदर पर सेवस्तू और सेवाओं का पर एक वयापक उगाही है लेवी है और संग्रे है जो input tax credit या मुल्य घटाओं के लाब के साथ होता है जिसे उपकर पुनर विक्रे कर अतिरिक्त कर turnover tax जो turnover होता है tax आदी के लिए इसमें कोई गुंजाईश नहीं है यानि के इसमें कुसी तरह का scope in turn over वगेरा के लिए नहीं है जैसे corporate tax वगेरा होते हैं इनके लिए इसमें कुसी तरह का scope नहीं है वस्तूओं और सेवाओं पर कर की एक से अधिक उगाही नहीं है जैसे बिगरी कर प्रिव सरकार के करों को समाप्त कर दिया गया है अब single tax है लेकिन अब इसकी बहुत सी जगा आलोजना भी होती है वो हमारे subject का नहीं है मुद्दा नहीं है GST कर आधार को बढ़ाता है यानि कि टैक्स के base को बढ़ाता है और केंदर और राजजेक को के राजशब को भी बढ़ाता है जिससे सरकार के लिए प्रशासनिक लागत कम हो जाती है GST ने अनुपालन लागत को कम कर दिया है जैसे कमपलाइंस को कम कर दिया है और स्वेचिक अनुपालन को ये बढ़ाता है GST ने कराधान पर प्रभाव को भी हटा दिया है GST के परड़ाम सवरूप वस्तूओं और सेवाओं के उत्पादन में उत्पादन की लागत को प्रभावित करने वाली विनिर्मान और वितरन प्रडाले में विरिद्धी होगी और इसके परड़ाम सवरूप वस्तुमों और सेवाओं की मांग और उत्पादन में भी व्रिद्धी होगी ये अंत्ता आर्थिक दक्ष्टा इस्थाई दीरगकालिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देगा क्योंकि GST वयापार पिर्किरियाओं वयापार मॉडल संगठनात्मक संदचना और भोगोलिक इस्तिती के लिए तठस्ते नीट्रल है अब इससे आपको पता ही होगा यहाँ जितने जो लाब बताए जा रहा हैं ये प्रैक्टिकली कितने कामियाब हुए हैं ये आपने पिछले दो सालों में इसकी आलोचना में सुन लिया होगा कि यहाँ कोई बताने का ये विशे नहीं है तो कि GST से कितने अब तक लाब हुए हैं वयापारियों को भी और आम जंता को भी कितना लाब इसका पहुचा है और यहाँ तक किस सरकार को भी सरकार का भी टैक्स कलेक्शन कुछ महीनों के अलावा सरकार का टैक्स कलेक्शन बहुत तेजी से नीचे गिरा है जिसकी वज़ हर 5 साल तक continue Central Government द्वारा विभिन स्टेटों को in compensation के तोर पर प्रदान की जाएगी जिन स्टेट्स का इनका GST लागू होने के बाद Tax Collection में नुखसान हुआ है कमी आई है, decline हुआ है जिनका Tax Collection उनको 5 साल तक Central Government द्वारा एक मुष्ट रकम देने का वादा किया गया था हाला कि ये भी implement नहीं हो पाया है इसको भी Central Government दे, स्वायदे को भी पूरा नहीं किया है आगे चलते हैं GST देश में उत्वादित वस्तूओं और सेवाओं के लिए अंतर राश्टी बाजार में पिर्तिसपर्धी बड़त को बढ़ाने में मदद करेगा जिससे निर्यात में वृद्धी होगी पिर है वस्तूओं और सेवा का इसमें है अंतर राज्य संचलन यानि के इंट्रा, यह है इंट्रा स्टेट मूमेंट, इंट्रा स्टेट मूमेंट इंट्रा स्टेट का मतलब होता है एक ही राज्य के अंदर कद एक अंतर राज्य संचलन इंट्रा स्टेट मूमेंट एक ही राज्य माल लेज़े कोई यूपी एक राज्य है इसी के अंदर, इसी राज्य के अंदर जो 75 देले हैं उसी के अंदर किसी manufacturing product या किसी सेवा का संचलन या movement और उस पर लगाया गया tax और दूसरा है अंतर राज्जी संचलन जिसे कहते हैं interstate interstate moment इसका मतलब होता है दो स्टेटों के बीच दो स्टेट के बीच मो किसी product या services का संचलन जैसे कि किसी UP और भिहार के बीच या फिर UP और राजिस्थान के बीच या MP के बीच तो ये कोई भी state हो सकते हैं दो state या दो से अधिक state भी हो सकते हैं तो जो interstate है एक ही राज्जे का अंतरगा जो movement होता है उसमें दो चीज़ा आती है central GST और state GST जिसको केवल राज्जियो द्वारा उगाही की जाती है और राज्जियो द्वारा ही इसका एकत्रिकरण किया जाता है फिर है अंतर राज्जे संचलन यानि के दो state या दो से अधिक states के बीच किसी product या services का moment इस moment के आधार पर product या services पर जो tax लगाया जाता है जो indirect tax impose किया जाता है वो IGST का part है IGST का part है integrated goods and services tax का हिस्सा होता है और integrated goods and services tax केंदर और राज्जियो द्वारा एक साथ लगाई जाने वाली GST है और इसके इसकी जो दरे होती है इसका निर्धारन केंदर सरकार द्वारा किया जाता है लगाई तो यह केंदर और राज्जियो द्वारा एक साथ जाती है IGST लेकिन इसका जो कर निर्धारन है वो केवल केंदर सरकार द्वारा ही किया जाता है केंदर सरकार ही इन दरों को निर्धारित करती है कि कौन कितना टेक्स लगाएगा और कितना टेक्स वसूल करेगा या लेवी की जाएगी और इसको फिर केंदर सरकार की के अनुसार ही केंदर सरकार द्वारा निर्धारित की गई दरों के अनुसार ही केंदर और राज्यों के बीच इसको बाट दिया जाता है तो आज के lecture में इतना ही GST को हमने थोड़ा detail में cover कर लिया है इससे पिछले lecture में हमने जो कल lecture upload किया था उसमें हमने बहुत important concept को concept बताये थे जो आपके लिए देखना exam के perspective से बहुत important है जिसमें हमने cost concept बताया था cost concept फिर आपका money measurement concept बहुत important है यह सारे concept business entity concept, business entity dual aspect concept, duality, एसी तरह materiality, इसी तरह objectivity, conservatism, रोणिवादिता, संकलपना, सारता संकलपना यह बहुत सारे 13 या 14 हमने concept पिछले lecture में cover किये थे और इनी 13 14 concepts में से ही question अबतर UPSC द्वारा EPFO के exam में पूछे गए हैं अगर आप previous year के paper देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि हम पिछले जितने भी UPSC, EPFO के जो previous year के paper हुए हैं उसमें जो question put up किये गए हैं वो directly 11th class की NCRT से और वो भी उस topic से जिसका नाम है generally accepted accounting principles, generally accepted समाननेता, generally accepted accounting principles लेखानकन सिध्धान्त, तो यह बहुत जो हमने यह कल के lecture में हमने cover किया था इस topic को और इसके अंदर सारी संकल्पनाओं को सारे concept जो आते हैं इनी से ही questions अब तक पूछे गए हैं, 80% question इसी topic से ही पूछे गए है gap, इसकी short form gap है generally accepted accounting principles तो आप में से जिन लोगों ने इस lecture को नहीं देखा हो वो जाकर इस lecture को हमारे देख सकते हैं, कल 11 बजे के बाद हमने इसको upload किया था तो आज के lecture में इतना ही, thank you